हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट हैं और आपको बार बार सिर में दर्द हो रहा है और आपको चक्कर आने लग जाते हैं या सिर दर्द के कारण आप अपना कोई काम नहीं कर पा रही हैं और आप ये सोच रहे हैं कि हाय मैं प्रेगनेंसी क्यों की है, क्यों मेरे सिर में इतना दर्द है, तो ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको बताने जा रही हूँ सिर दर्द के क्या कारण हो सकते हैं और आप घर पर इसका कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं और ऐसी कौन सी परिस्थितियां होंगी जब आप डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर से इलाज लीजिए। प्रेगनेंसी में सिर दर्द होना एक कॉमन समस्या है। बहुत सारी लेडीज़ आती हैं जो ये कहती हैं कि मैडम हमारे सिर में दर्द है, हम कोई काम नहीं कर पा रहे हैं, हमें ऑफिस जाने में प्रॉब्लम हो रही है, स्कूल जाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इसका कोई समाधान ज़रूर बताइए। तो जब हमारे दिमाग में आता है कि आखिर ऐसे क्या कारण है जिससे प्रेगनेंसी में सिर दर्द होता है। प्रेगनेंसी में सिर दर्द एज सच प्रेगनेंसी के कारण सिर दर्द नहीं होता है। हमारे को पहले से ही कोई सिर दर्द हो रहा हो, जैसे कि किसी किसी को पहले से कोई माइग्रेन होता है, तो वो प्रेगनेंसी में ऐसा नहीं कि बढ़ जाता है, वो नॉर्मल ही रहता है, जितना पहले था उतना ही रहता है। लेकिन अगर आपको माइग्रेन की समस्या है तो आप, आपका जिस भी डॉक्टर से माइग्रेन का ट्रीटमेंट चल रहा है उससे आप एक बार संपर्क ज़रूर कर लीजिए, ताकि वो आपको उसके आगे की एडवाइस दे सकें कि आप उसमें कौन सी दवाई लें या कौन सी दवाई ना लें, क्योंकि प्रेगनेंसी में बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई नहीं लेनी चाहिए। दूसरा कॉमन कारण होता है कि टेंशन हेडेक होता है। टेंशन हेडेक यानी कि अब हमें प्रेगनेंसी हो गई है तब उसका कई लोगों को टेंशन होती है कि अब मुझे कैसे रहना है, क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे मुझे अपनी प्रेगनेंसी का, अपने बच्चे का ध्यान रखना है। तो कई लोग बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, उसकी वजह से भी टेंशन हो सकती है, या नॉर्मल घर में ऐसी कोई परिस्थिति होती है कि जिसके वजह से कोई टेंशन क्रिएट हो गई है, जिसकी वजह से हेडेक हो सकता है। तो ये तो आप अपना नॉर्मलाइज कर सकती हैं, आप ही के हाथ की बात है, रिलैक्स रहिए। वीडियो के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि इन सब का आप ट्रीटमेंट कैसे करें। तीसरा कारण हो सकता है कि अगर आप टाइम पे खाना पीना नहीं लेती है, यानी कि आपका ब्लड शुगर का लेवल कम हो गया है या बीपी कम हो गया है, या खाना नहीं खाने के कारण या भूख के कारण भी कई लोगों को सिर दर्द होता है। कई लोगों को चाय बार बार पीने की आदत होती है, जिसकी वजह से भी अगर चाय टाइम पे नहीं मिलती तो उनको हेडेक होता है, या किसी को कॉफ़ी की आदत होती है, या कई लोगों को स्मोकिंग की भी आदत होती है। लेकिन प्रेगनेंसी में चाय, कॉफ़ी और स्मोकिंग तीनों को कम करने की सलाह दी जाती है और स्मोकिंग को तो हम बिल्कुल एडवाइस नहीं करते हैं, स्मोकिंग तो बिल्कुल बंद कर देनी होती है। अब लेडीज़ अगर कोई स्मोकिंग करती है और अब उसकी स्मोकिंग बंद होने के कारण हो सकता है कि उसको सिर में दर्द हो, तो उसके लिए आपको उसके सप्लीमेंट लेने चाहिए जो कि आप अपने डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करवा सकते हैं। इसके अलावा किसी किसी लेडीज़ को क्लस्टर फोबिया या क्लस्टर हेडेक भी होता है, जो कि एक माइग्रेन का ही एक टाइप है और हेडेक का एक टाइप है। क्लस्टर हेडेक में आपका सिर का एकदम से बहुत भारीपन हो जाता है और आपको थोड़ा सा आंखों के ऊपर भी सिर दर्द होने लगता है, और ऐसी कोई स्थिति बनती है तो आप डॉक्टर को एक बार दिखाकर उनसे आप ट्रीटमेंट ले सकती हैं।
और अगर आपको पहले से माइग्रेन चल रहा है तो अगर आपको ये पता है कि ये ये लक्षणों से मुझे सिर दर्द बढ़ता है, यानी कि किसी को खाना टाइम पे नहीं मिलना, किसी को ठंडी हवा लगने से या किसी को बाहर की हवा लगने से या ज़्यादा धूप लगने से सिर में दर्द होता है, तो आप इन सब कारणों को अवॉइड कर सकती हैं जिससे कि सिर दर्द का इनिशिएशन ही ना हो। किसी किसी लेडीज़ का बीपी एकदम से बहुत शूट कर जाता है, यानी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी हेडेक होता है। और अगर हेडेक के साथ में आपको आंखों के आगे धुंधलापन हो रहा है, ब्लरिंग ऑफ विज़न है और आपके एपिगैस्ट्रिक यानी कि ऊपरी हिस्से में दर्द हो रहा है या हाथ पैरों में सूजन आ गई है, तो ये प्री एक्लेम्पसिया यानी कि प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन के लक्षण है, जिसमें कि सिर दर्द एक बहुत कॉमन सिम्टम माना जाता है। अगर आपको बार बार सिर दर्द हो रहा है और अगर ये एसोसिएटेड सिम्टम साथ में है तो बीपी अपना ज़रूर चेक करवा लीजिए। हो सकता है कि आपको हाइपरटेंशन हो, पीआईएच हो या प्री एक्लेम्पसिया हो। इसके अलावा किसी किसी को सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, नाक ब्लॉक बंद हो जाता है, साइनस हो जाता है, उसकी वजह से भी हेडेक होता है। किसी किसी को प्रेगनेंसी में नींद नहीं आती है, प्रॉपर तरीके से रेस्ट नहीं कर पाती हैं, तो भी उनको सिर दर्द होता है। तो ये कुछ कॉमन कारण हैं जिसकी वजह से सिर दर्द होता है। तो अब आप इनका घर पे क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं जिससे कि आपको सिर दर्द ना हो। घर पर आप सबसे इंपॉर्टेंट है कि अपने खाने पीने का ध्यान रखिए, टाइम पर खाइए, टाइम पर अपना शेड्यूल मेंटेन रखिए, कोई भी मील अपने स्किप ना कीजिए, अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखिए, तीन से चार लीटर पानी आप ज़रूर पी लीजिए। चाय कॉफ़ी पीने की आदत है तो आप चाय कॉफ़ी ले सकते हैं, लेकिन उनकी मात्रा थोड़ी कम कर दीजिए। यानी कि अगर आपको बार बार चाय पीने की या कॉफ़ी पीने की आदत है तो आप पूरा भर के कप ना पीजिए, हाफ कप ले लीजिए, वन फोर्थ ले लीजिए, ताकि आप उसको रिपीटेड ले सकें, ताकि क्वांटिटी कम हो जाए और उसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ जाए। इसके अलावा अगर आपको पहले से कोई माइग्रेन का मेडिसिन या टैबलेट्स चल रहे हैं तो आप डेफिनेटली उनको टाइम पर लेते रहिए ताकि आपको सिर दर्द की प्रॉब्लम ना हो। और जब भी आप डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाते हैं तो आपका ऑटोमेटिकली ब्लड प्रेशर वगैरह चेक होता ही है। और अगर आपका ब्लड प्रेशर में प्रॉब्लम आती है, यानी कि कुछ बढ़ा हुआ आता है, तो डॉक्टर अपने आप उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन आपको डॉक्टर के पास रूटीन चेकअप के लिए जाना होता है। इसके अलावा अगर आप घर पर नींद नहीं ले पा रही हैं, आपका कुछ एटमॉस्फेयर प्रॉब्लम है, तो आप अपने घर के वातावरण को थोड़ा इम्प्रूव कर सकती हैं और कुछ इस तरीके का एनवायरनमेंट डेवलप कर सकती हैं कि आपको अच्छे से नींद आ जाए, क्योंकि नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रात को आठ घंटे की और दिन में दो घंटे की नींद प्रेगनेंसी में बच्चे और आपके स्वास्थ्य दोनों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्रॉपर नींद लेना हेडेक को अपने आप ही कम कर देता है। इसके अलावा आप मॉर्निंग वॉक कर सकती हैं, इवनिंग वॉक कर सकती हैं, ताकि आपको ऑक्सीजन की मात्रा आपके शरीर में बराबर बनी रहे, ताकि कई बार ऑक्सीजन की कमी के कारण भी हेडेक होता है तो वो ठीक हो सकता है। पार्क में आप घूमने जा सकती हैं, ग्रीनरी में आप जा सकती हैं।
और मॉर्निंग वॉक रहते हैं तो बहुत शुद्ध हवा अपने को मिलती है। इसके अलावा योगा और मेडिटेशन भी आप कर सकती हैं, जिससे कि आपका दिमाग थोड़ा शांत रहेगा, टेंशन लेवल थोड़े कम हो जाएंगे, आप मेंटली रिलैक्स हो पाएंगी। और अगर आप मेंटली रिलैक्स रहते हैं तो आपका टेंशन हेडेक गायब हो जाएगा, आपको अच्छे से नींद आने लगेगी और आप, आप एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे पाएंगी। यदि आपके सारे घर के मेजर्स आप ले लेती हैं, यानी कि आप अपनी लाइफस्टाइल भी सुधार लेती हैं, खाने पीने का भी ध्यान रखती हैं, आप टेंशन स्ट्रेस भी कम कर लेती हैं, उसके बाद भी आपको हेडेक रहता है तो डॉक्टर की सलाह से ही कोई मेडिसिन लें। जनरली कोई भी पेन किलर प्रेगनेंसी में लेने की सलाह नहीं दी जाती। एक पैरासीटामोल एक गोली है जो दी जा सकती है, जो कि थोड़ा सा पेन को कम करती है, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के कोई सी भी दवाई ना लें। अगर आपको रिपीटेड पेन आ रहे हैं, रिपीटेड हेडेक होता है तो डॉक्टर को कंसल्ट करिए। डॉक्टर जो आपको दवाई प्रिस्क्राइब करते हैं वही लीजिए, क्यों को कोई भी दवाई बच्चे को नुकसान कर सकती है और आपके प्रेगनेंसी में दिक्कत आ सकती है। तो आप अपना और अपने बच्चे का ध्यान ज़रूर रखिए और डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए और अपने खाने पीने का ध्यान रखिए। और अगर आपको कुछ और कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।